जिसको कमर में दर्द हो उसको जरूत महीं होती है जब कमर का दर्द इंटोलरेबल हो जाए आप बैठ न सकें चल न सकें या आपके पैरों में दर्द हो एक पैर में या दूसरे पैर में या आप थोड़ा चलने के बाद आपको रुकना पड़े जिसको इंटर्मेटन क्लॉडिकेशन बोलते हैं और आखरी में अगर आपका ब्लैडर बावल इंवाल्मेंट है बैक एक के साथ यह चार कंडिशन्स हैं जिनमें उपरेशन की जरूत पड़ती है वरना बहुत से पेशन्ट हैं 100% अगर में से करीब 30% पेशन्स कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट से ठीक हो जाते हैं 30% को ही किल्वा आपरेशन की जरूत पड़ती है और 40% को कभी-कभी पेइन प्रसीजर की जरूत पड़ती है